Hello dear students, welcome to your online classes. I am Shelly, your maths teacher. And students, हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर एक्सरसाइज 6.3 का ए पार्ट किया था। आज हम उसके रिगार्डिंग बी पार्ट डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट एक्सरसाइज के बारे में डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, यहाँ पे डिवाइड का एक्सप्रेशन है। Divide expressing the result in the unit indicating. First of all first sum क्या है, 409 मीटर 56 सेंटीमीटर बाय 6 इन मीटर। मैं फर्स्ट सम राइट कर रही हूँ, क्लियर। देखिए यहाँ पे क्या लिखे है, 409 मीटर 56 सेंटीमीटर बाय 6 इन मीटर। सो ब्रैकेट में क्या राइट है, मीटर। तो किसमें कन्वर्ट करना है, मीटर। तो 409.56 यस मीटर हम बना सकते हैं, बना दिया। अब डिवाइड करना है 6 से, तो डिवाइड तो आपने बहुत सिंपल करना है, मैं आपको करके दिखा देती हूँ। 409.56 डिवाइड बाय 6, ठीक है। 6 का टेबल आप यहाँ पे राइट कर सकते हो, अगर आपको आता है तो ठीक है, ठीक है। सो 6 पहले हम 40 लेंगे, 40 से स्मॉलेस्ट कौन है, 36, 6 6 36, माइनस करो 4, 9 ब्रिंग डाउन, यस 6, 6 8 ज़ा क्या आएगा, 48, राइट करो माइनस वन। अब डेसिमल आ गया तो साथ के साथ यहाँ डेसिमल, 5 ब्रिंग डाउन और 6 टू ज़ा ट्वेल्व, माइनस करो 3, 6 ब्रिंग डाउन, 6 6 ज़ा 36, माइनस किया 0, तो मेरे पास क्या आ गया, रिमाइंडर तो मेरे पास 0 आ गया, लेकिन क्वोशेंट क्या आ गया मेरे पास, 68.26। This is your answer. और ये मीटर में आंसर आ गया हमारे पास जो क्वोशेंट आया, ठीक है। तो ये 68.26 क्या आ गया मीटर, क्योंकि मैंने ओवरऑल किस में दिखाना था, मीटर में, और मैंने कन्वर्ट भी कर दिया था, 409.56 मीटर बना दिया था। इजी है। सेम थर्ड वाला बिल्कुल सेम है, देखो मीटर और सेंटीमीटर का। ओके, सो अब मैं आपको किलोमीटर वाला बता देती हूँ। किलोमीटर है 384 kilometre, 748 metre by 4 in kilometre. Okay, statement write करते हैं। यस, सो ये सेकंड क्वेश्चन है, 384 किलोमीटर 748 मीटर बाय 4 और ब्रैकेट में किलोमीटर ही है। तो जब इसको किलोमीटर में चेंज करेंगे 384 डेसिमल 748 मीटर किलोमीटर बन जाएगा। इसको डिवाइड करना है 4 से, Three hundred eighty four point seven four eight divide by four. So four का टेबल राइट कर दो, यहाँ पे मैंने राइट कर लिया। सो अब मेरे को क्या है, पहले मेरे पास थर्टी एट, तो थर्टी एट से स्मॉलेस्ट कौन है, थर्टी सिक्स, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, माइनस करो, eight minus six two, three minus three zero, four bring down, yes four six ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स ज़ा twenty four, okay. So minus किया ज़ीरो, अब यहाँ पे डेसिमल आ गया तो मैंने यहाँ पे भी डेसिमल लगा दिया। नेक्स्ट डिजिट लेकर आए, क्या है ये सेवन, अब सेवन तो ग्रेटर है फोर से, तो फोर वन ज़ा फोर करेंगे, माइनस किया seven minus four three, four bring down. अब थर्टी फोर नहीं है तो थर्टी फोर से स्मॉलेस्ट देखो फोर के टेबल में कौन है, थर्टी टू, फोर एट ज़ा थर्टी टू, माइनस किया four minus two, two, eight bring down and twenty eight है ना, yes this one, four seven ज़ा ट्वेंटी एट, माइनस किया ज़ीरो, तो मेरे पास ये क्या आ गया क्वोशेंट, तो क्वोशेंट मेरे पास आ गया है ninety six point one eight seven kilometre. This is your answer. Okay, so ninety six point one eight seven kilometre. So students, अब ये सम आपके बहुत अच्छे से हो गए हैं। मैं आपको बस ये मीटर में चेंज करना बता देती हूँ किस टाइप से आप ये चेंज कर सकते हो। ओके, सो ये वाली टर्म को ये बनेगी बच्चे सेवनटीन पॉइंट फाइव, नेक्स्ट बनेगी thirty eight point six zero four kilolitre, ये मीटर था। Next seventy two point five six seven litre, next one hundred forty eight litre है तो किलो लीटर में करेंगे तो zero point one four eight kilo litre. Clear? Change मैंने आपको करके दे दिए हैं, ये वाले क्वेश्चंस भी करवा दिए हैं, अब ये आप ये अपने आप ट्राई करना। ओके, सो नेक्स्ट अब हम करते हैं हमारी next exercise. Yes, next exercise है सिक्स पॉइंट फोर, लेकिन जिसके अंदर किस बारे में डिस्कशन की गई है, ये टेम्परेचर के बारे में, page number sixty four. Okay, so students, अभी ने-, हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर तो एक्टिविटी करेंगे इसके बेस पे, लेकिन अब क्या है इसके अंदर हमारे पास टू टाइप के स्केल होते हैं जो टेम्परेचर हम मेज़र करते हैं। हम बॉडी का टेम्परेचर मेज़र करते हैं ना, राइट। सो बॉडी का हम टेम्परेचर मेजर करते हैं, उसके अंदर थर्मोमीटर होते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ एक मिनट, आपके घर में भी ज़रूर होगा वो थर्मोमीटर। ये देखिए, इस टाइप से ऐसे थर्मोमीटर आपके घर में भी होगा जिस पे आप मेज़र करते हैं अपना फीवर, राइट। और लेबोरेटरी के अंदर इस टाइप से होते हैं थर्मोमीटर होते हैं जिनके ऊपर रेंज होती है और सभी टेम्परेचर सॉल्यूशंस के टेम्परेचर मेज़र किए जाते हैं। और कनी देखिए यहाँ पर एक ये भी थर्मोमीटर है, ओके, जिससे normal body temperature, mild fever, high fever, dangerous high fever, ये सारी सब फीवर के रिगार्डिंग मेज़र करने के लिए हमारे लिए यूज़ होते हैं, ओके। सो देखिए अब यहाँ पे टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए, जैसे हम वेट को मेज़र करने के लिए किलोग्राम का यूज़ करते हैं, सेम टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए यहाँ पे काफ़ी सारी यूनिट्स हैं। फर्स्ट है डिग्री सेल्सियस, क्या बोलेंगे इसे? ये डिग्री इसे डिनोट करते हैं, ये जो छोटा सा सर्कल टाइप है ना, इसको बोलते हैं डिग्री। सी से क्या होता है? सेल्सियस। अब इस सर्कल को क्या बोलते हैं? ये, ये स्मॉल सर्कल है, इसको बोलते हैं डिग्री, तो यहाँ पे डिग्री आ गया। एफ से होता है फारनाइट, क्या होता है? फारनाइट, ओके। सो स्टूडेंट्स, इसके बारे में आज हम सीखेंगे कि हम कन्वर्ट कैसे करते हैं। देखो हमारे पास इतना गिवन होता है, जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन दे रखे हैं, आपके पास ये क्वेश्चन आएगा कि आप 35 डिग्री सेल्सियस को फारनाइट स्केल में चेंज करो, कन्वर्ट करो, क्लियर। अब अगर हम temperature at which water freeze, ऐसा टेम्परेचर देखें कि जहाँ पर पानी फ्रीज हो जाता है, वाटर बर्फ बन जाती है, यानी फ्रिज के अंदर का टेम्परेचर देखें तो सेल्सियस स्केल के अंदर होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, फारनाइट स्केल में होता है थर्टी टू डिग्री फारनाइट। बच्चे ये मेजरिंग वैल्यू हैं, ये आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी कि जब हम यस कैसे कर रहे हैं वाटर फ्रीजिंग वाले टेम्परेचर, वाटर कब फ्रीज होता है? ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर पे, तो ज़ीरो डिग्री हम सेल्सियस, उसमें सेल्सियस हम काउंट करते हैं, लेकिन वही हम फारनाइट वाले अगर मेजर में, अगर मीटर में देखेंगे तो वहाँ पे थर्टी टू डिग्री फारनाइट होगा। Similarly temperature at which water boils, तो वाटर कब बॉयल होता है? Yes, what is the boiling point of water? Hundred degree Celsius, yes. तो सेम अगर हम फारनाइट में करेंगे तो two hundred twelve degree Fahrenheit, okay. So अब इसके अलग अलग डिफरेंट वे हैं, आपने कैसे करना है वो चीज़ देखो। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके प्रोसेस हैं, अगर हम कन्वर्ट करते हैं यस सेल्सियस टू फारनाइट, पहले क्या करो आप, मल्टीप्लाई करो number of degrees in C by nine. कितने डिग्रीज हैं सी के अंदर? थर्टी फाइव, तो उस नंबर को किससे मल्टीप्लाई करना है? नाइन से, तो नाइन से मैंने डिवाइड मल्टीप्लाई कर दिया। नेक्स्ट में क्या है, divide the product by five. अब मैंने मल्टीप्लाई जब कर दिया तो मेरे पास आया थ्री हंड्रेड फिफ्टीन।
उसको किससे डिवाइड करना है? फाइव से। Add thirty two to the result और फिर हमने थर्टी टू को ऐड करना है। अब हमने एक प्रोसीजर सीखा, वो मैं आपको करके दिखा देती हूँ इन सम्स के थ्रू। ओके, सो हम कर रहे हैं सिक्स पॉइंट फोर एक्सरसाइज का एक बार सेकंड सम। क्या लिखा है? Twenty five degree Celsius convert into Fahrenheit. किस में करना है? फ़ारेनहाइट डिग्री में। सो फर्स्ट प्रोसेस क्या है? गिवन नंबर जो डिग्री सेल्सियस में है वो किससे मल्टीप्लाई होगा? नाइन से। तो step one, twenty five degree Celsius multiply with nine. यहाँ पे आप लिख ही लेना, ओके, कंप्लीट राइट करना। यहाँ पे राइट करो बच्चे, multiply the number twenty five of degree in C by nine. Nine से आपने मल्टीप्लाई करना है, ओके, हो गया बच्चे। तो मल्टीप्लाई करो, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई नाइन कर दो, नाइन फाइव ज़ा, सो नाइन फाइव ज़ा कितना होगा? फोर्टी फाइव, फाइव यहाँ, फोर कैरी, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन प्लस फोर ट्वेंटी टू, तो ये कितना हो गया? Two hundred twenty five. Next step second, step second में divide by the, divide the product by five. Yes, तो हमने क्या करना है? डिवाइड टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ये प्रोडक्ट आया है बाय फाइव। तो जैसे ही आप डिवाइड करोगे साइड पे करके देख लो, टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को फाइव से, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, माइनस किया two, five bring down, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव माइनस ज़ीरो, तो कितना आ गया मेरे पास? फोर्टी फाइव। स्टेप थ्री क्या है? Add thirty two to the result. Step three, add thirty two yes to the thirty two with forty five, ठीक है। सो फोर्टी फाइव में कितना ऐड कर दोगे? Thirty two. So five plus two seven, four plus three seven. So student seventy seven degree Fahrenheit is your answer. Clear? तो हमने कन्वर्ट कर दिया ट्वेंटी फाइव डिग्री को किसमें? सेवेंटी सेवन डिग्री फ़ारेनहाइट में। ओके, फर्स्टली क्या करा? ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करा नाइन से, फिर डिवाइड करा फाइव से, फिर ऐड करा थर्टी टू से। Okay, so this is your answer. Same बच्चे हमारे पास है, अब सारे सम्स आपने ऐसे ही करने हैं। फिर नेक्स्ट है convert from Fahrenheit to Celsius. अब इसका ऑपोजिट, तो पहले हमने, हम उल्टा जाएँगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे थर्टी टू से, मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, और प्रोडक्ट करेंगे नाइन का। ओके, सो कोई भी एक ले लो क्वेश्चन उठाओ, फर्स्ट ही कर लेते हैं। Yes, 122 degree Fahrenheit, B question का first part, 122 degree Fahrenheit. So step one is subtract 32। Step one, इसको किसमें कन्वर्ट करना है, डिग्री सेल्सियस में, तो सब्ट्रैक्ट 32, तो करो 122 माइनस 32, 2 माइनस 2 0, इधर 0 इधर 12, 12 माइनस 3 9। स्टेप टू, सेकेंड स्टेप में क्या है, multiply the result by 5। So multiply the result, result क्या है, 90 आए, मल्टीप्लाई 90 विद 5, तो 90 की मल्टीप्लाई करो 5 के साथ, 0 9 5 ज़ा 45, तो कितना आ गया, ठीक है, 450। थर्ड स्टेप क्या है, divide the product by 9। Yes, so third step 450, यही प्रोडक्ट था, डिवाइड बाय 9। सो 450 को डिवाइड करोगे 9 से, सो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, माइनस किया ज़ीरो। लेकिन बच्चे अब मैंने बोला जब यहाँ पे फिनिश हो जाए और आपके पास फिर भी एक ज़ीरो रह जाए तो वो कहाँ शिफ्ट हो जाती है, ऊपर। यस, तो ये क्या आ जाएगा, 50। तो यहाँ पर जब डिवाइड करा तो क्वोशेंट क्या आ गया मेरे पास, 50। तो ये क्या बन गया, 50 degree Celsius answer. First step subtract किया, सेकेंड स्टेप मल्टीप्लाई करा, मल्टीप्लाई करने के बाद डिवाइड करा, डिवाइड करते जो क्वोशेंट आया रिमाइंडर तो ज़ीरो ही हो गया, क्वोशेंट क्या आया 50, that is the 50 degree Celsius. So students ये था degree Celsius to Fahrenheit, next था Fahrenheit to degree Celsius. This is your today's homework. तो आपने ये इसके पार्ट करने हैं सारे, ओके। और इनके रिगार्डिंग अगर कोई प्रॉब्लम आती है, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, स्कोरिंग है, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप पूछ सकते हो, ओके। सो आज का आपका होमवर्क क्या हुआ, exercise 6.3 B part and the next one is exercise 6.4 A and B part, okay. So ये जरूर करना, अपनी फेयर नोटबुक साथ साथ रेडी करते रहो, clear. So thanks for watching, bye bye to all of you, bye bye.